तो यहाँ पर यह है दोस्तों मेरे पास nothing phone 1 smartphone. आपको मैं इसी स्मार्टफोन के इसी वीडियो में top 60 plus tips and tricks interesting hidden features बताऊंगा, ताकि आप अपने स्मार्टफोन को इस वीडियो को देखकर इंटरेस्टिंग ऑसम कमाल धमाल तरीके से यूज़ कर सके। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको ये स्मार्टफोन महंगा पड़ा या सस्ता देखने के लिए यहाँ पर एक बार व्यू प्रोडक्ट पर क्लिक कीजिए, उसके बाद व्यू पर क्लिक कीजिए, आपके सामने ही प्राइस दिखेगा। सबसे पहले फीचर की बात करने के लिए आप इस फोन में स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो वॉल्यूम माइनस बटन और पावर बटन के ऊपर आप एक साथ इस तरह से प्रेस करेंगे, स्क्रीनशॉट लग जाता है। अब मान लो आप दो एप्लीकेशंस को एक ही फोन में एक ही वक्त में एक ही स्क्रीन में यूज करना चाहते हैं तो एक एप्लीकेशन ओपन करके मेनू बटन पर क्लिक करना है, उस ऐप के आइकन के ऊपर लॉन्ग टैप करना है, स्प्लिट स्क्रीन के ऊपर क्लिक करना है तो नीचे एक और स्क्रीन निकल कर आएगा। आप यहाँ पर दूसरा एप्लीकेशन इस तरह से ओपन करके यूज कर सकते हैं। अब मान लो आप दो एप्लीकेशन के बीच में काम कर रहे हैं, एक एप्लीकेशन ये है दूसरा एप्लीकेशन ये, तो आपको उस पहले वाले एप्लीकेशन में जाने के लिए इस मेनू बटन पर डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करेंगे तो दो एप्लीकेशन के बीच में आप ट्रांसफर हो सकते हैं कुछ इस तरह से। अगले फीचर की बात करने के लिए आपको आना है setting में और आपको आना है दोस्तों इस ग्लिफ setting में। यहाँ पर यह ऑफ है तो सबसे पहले इसको ऑन कर लेना है। ये क्या है आपको मैं बताऊंगा। आप यहाँ पर रिंगटोन के लिए अलग पैटर्न रख सकते हैं जो आपको अच्छा लगे। यहाँ पर आप जानते हैं या इफेक्ट आते हैं, यहाँ पर ये देख लीजिए, यहाँ पर ये इफेक्ट्स आप चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर इफेक्ट मैं चेंज कर लेता हूँ। यहाँ पर ये देख लीजिए ये इफेक्ट, तो आप ये चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर कौन सा इफेक्ट आपको अच्छा लगे वो इफेक्ट आप यहाँ पर रख सकते हैं। मतलब ऐसे आपको ये इफेक्ट सेट करना है। इसके एग्जांपल आपको यहाँ पर दिख रहा होगा इस तरह से लाइट लगता है, तो ये देख सकते हैं दोस्तों आपको कौन सा पैटर्न अच्छा लगता है आप यहाँ पर इसको सेट करके रख सकते हैं इस तरह से। यहाँ पर बहुत सारे आपको पैटर्न मिलते हैं। रिंगटोन के लिए मतलब कॉल आने के बाद में कैसा आना चाहिए ये आप यहाँ पर रिंगटोन के लिए एक पैटर्न सेट करके रख सकते हैं जो आपको अच्छा लगे। उसके बाद दोस्तों और बैक आने के बाद में है और नोटिफिकेशन साउंड्स, मतलब कोई भी ऐप से नोटिफिकेशन आने के बाद में वो ग्लिप लाइट कैसा लगना चाहिए आप यहाँ पर रख सकते हैं जो इफेक्ट आपको अच्छा लगता है। आते हैं दोस्तों और बैक आपके यहाँ पर मिलता है गूगल असिस्टेंट के लिए भी आप ये लाइट यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा बैक आने के बाद में यहाँ पर फ्लिप टू ग्लिप, मतलब आप फ्लिप करेंगे तो भी ये लाइटिंग लगेगा दोस्तों, कमाल का दिखता है। उसके बाद आते हैं दोस्तों बैक और आपके यहाँ पर मिलता है बेड टाइम शेड्यूल। इसको आप ऑन करेंगे तो आप कितने बजे सोते हैं वो आप यहाँ पर स्टार्ट टाइम में डाल सकते हैं और कितने बजे आप उठते हैं वो आप यहाँ पर डाल सकते हैं। तो उसके बाद में आपको कोई भी कॉल्स वगैरह आते हैं तो आप डिस्टर्ब नहीं होंगे दोस्तों, आपको कॉल मैसेज कुछ भी आता है आपको पता ही नहीं चलेगा। अगले फीचर की बात करने के लिए आना दोस्तों और आपको setting में आपको आना है अभी इस नोटिफिकेशन setting में और ऐप सेटिंग्स में आना है। इसके ऊपर आप क्लिक करके ऑल ऐप्स कर लेना है। यहाँ पर कौन से ऐप से नोटिफिकेशन आने के बाद में यहाँ पर नहीं आना चाहिए इसका नोटिफिकेशन, आप यहाँ पर इसको ब्लॉक कर सकते हैं। एग्जाम्पल क्रोम को लेता हूँ, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ से इसको ऑफ करेंगे तो भी हमको क्रोम से कोई भी नोटिफिकेशन ही नहीं आएंगे। इस तरह से कोई भी ऐप का नोटिफिकेशन आप ब्लॉक कर सकते हैं। आते हैं एक स्टेप बैक, आपको यहाँ पर मिलता है नोटिफिकेशन हिस्ट्री। यहाँ से इसको ऑन करेंगे तो कोई भी ऐप से आपको नोटिफिकेशन आता है, आपने क्लियर किया तो यहाँ पर वो सेव हो जाएगा। बाद में आप आकर देख सकते हैं किस किस ऐप से नोटिफिकेशन आया था, क्या क्या क्लियर किया है देख सकते हैं।
आते हैं एक स्टेप बैक, आपके यहाँ पर मिलता है बबल्स, यहाँ पर ये ऑफ है तो इसको ऑन कर लेना। जैसे आपने देखा होगा फेसबुक मैसेंजर एक बबल आता है, क्लिक करने के बाद चैट ओपन आता है, वापस से क्लिक करने के बाद चैट क्लोज होता है ना, आप ऐसे यूज कर सकते हैं अदर एप्लीकेशंस को। एग्जाम्पल यहाँ पर आपको दिख रहा है। अगले फीचर की बात करने के लिए आते हैं दोस्तों वापस से setting में, आपको इसी नोटिफिकेशन setting में आना है और नीचे आएंगे notifications on lock screen setting में आना है। आप do not show any notifications करेंगे तो कोई भी ऐप से आपको नोटिफिकेशन आता है तो आपको लॉक स्क्रीन पर कुछ भी नहीं बताएगा, पूरा नीट क्लीन बता देता है लॉक स्क्रीन। आप यहाँ पर कर सकते हैं, इसको शो कर सकते हैं। आप शो करेंगे तो कोई भी ऐप से आपको नोटिफिकेशन आता है तो यहाँ पर लॉक स्क्रीन पर बताएगा। और उसके बाद नीचे है और सेंसिटिव नोटिफिकेशन, इसको भी आप ऑन करके यूज़ करना चाहिए कर सकते हैं। और नीचे आना है, आप यहाँ पर देख सकते हैं hide silent notifications in status bar, मतलब आप इसको ऑन करेंगे तो कोई भी नोटिफिकेशन क्लियर करने के बाद क्लियर हो जाते हैं, उनको कहते हैं साइलेंट नोटिफिकेशंस। उन साइलेंट नोटिफिकेशंस के आइकन्स यहाँ पर आपको ऊपर स्टेटस बार में नहीं बताएंगे। Notification dot on app icon, इसको ऑन करेंगे या ऑफ है तो, तो अब मान लो आपको कोई भी ऐप से नोटिफिकेशन आता है तो उस ऐप के ऊपर एक डॉट बताएगा, वो डॉट को देखकर आप पहचान सकते हैं इस ऐप से नोटिफिकेशंस आए हैं बोलकर। अगले फीचर की बात करने के लिए यहाँ पर इन्हांस नोटिफिकेशंस, इसको भी आप ऑन कर सकते हैं नोटिफिकेशंस को इन्हांस करने के लिए। अगले फीचर की बात करने के लिए यहाँ पर जो फोल्डर तो आपको दिख रहा है, इसको आप बड़ा करना चाहते हैं तो इसके ऊपर लॉन्ग प्रेस करके आप यहाँ पर इस पर क्लिक करेंगे तो ये फोल्डर बड़ा हो जाता है, ये देख सकते हैं आप इस तरह से भी इसको यूज कर सकते हैं। अगले फीचर की बात करने के लिए इस फोन पर क्लिक करके थ्री डॉट पर क्लिक करके सेटिंग्स में आना है, कॉलर आईडी एंड स्पैम, इस setting में आकर यह ऑफ है तो इसको ऑन कर लेना है। आपको स्पैम कॉल आते हैं तो आपको पता चलेगा। आते हैं बैक और आपके यहाँ पर मिलता है ब्लॉकेड नंबर्स, इस setting में आना है। अननोन को ऑन करेंगे तो जो नंबर आपके फोन में सेव नहीं है उन नंबर से आपको कॉल ही नहीं आएगा। और ऐड ए नंबर पर आप क्लिक करके जो भी नंबर आप यहाँ पर डायल करके ब्लॉक पर क्लिक करेंगे वो नंबर ब्लैक लिस्ट में पड़ जाता है। वापस इस तरह से इसको निकाल भी सकते हैं। अननोन वाला तो ये लेडीज के लिए यूजफुल फीचर हो सकता है, हमारे लिए तो हम इसको ऑफ करेंगे। आते हैं बैक और आपको यहाँ पर कॉलिंग अकाउंट setting में आना है, ये setting ऑफ है तो इसको ऑन कर लेना। Vibrating for outgoing call accepted, आप किसी को कॉल करते हैं तो जैसे वो कॉल रिसीव कर लेता है तो आपका स्मार्टफोन वाइब्रेट हो जाता है। आते हैं एक स्टेप बैक, आपको यहाँ पर मिलता है डिस्प्ले ऑप्शंस, इस setting में आना है। आप यहाँ पर चूज थीम पर क्लिक करके इसको डार्क कर सकते हैं। बाकी सब कुछ तो लाइट मोड है आपका फोन, लेकिन ये फोन वाला एप्लीकेशन जो डायल पैड है ये इतना ही डार्क मोड में कन्वर्ट हो जाता है। अगले फीचर की बात करने के लिए इसी फोन पर क्लिक करके थ्री डॉट पर क्लिक करके सेटिंग्स में आएंगे और आएंगे एकदम नीचे कॉलर आईडी अनाउंसमेंट, आपको इस setting में आना है। अनाउंस कॉलर आईडी पर आप क्लिक करके इसको ऑलवेज कर लेना। अब मान लो आपको कॉल आता है तो जिस नंबर से आपको कॉल आया है वो नाम बोलेगा। दोस्तों आप कहीं भी टेबल पर फोन को रखे हैं या जेब में रखे हैं तो वो जो नाम सुनकर आप पता कर सकते हैं इस बंदे का कॉल आ रहा है बोलकर। एक स्टेप बैक आने के बाद आपको यहाँ पर मिलता है दोस्तों फ्लिप टू साइलेंस, इस setting को ऑन करेंगे। अब मान लो आपको कॉल आता है, आप कॉल रिसीव नहीं करना चाहते हैं, फ्लिप कर देना फोन को, रिंगटोन बजना बंद हो जाएगा, लेकिन कॉल तो आता ही रहेगा। अगले फीचर की बात करने के लिए वापस से अभी आपको आना है setting में, आपको इस ऐप setting में आना है और नीचे ही देख सकते हैं आप स्क्रीन टाइम, आज सुबह से लेकर अभी तक आपने कितने मिनट्स और कितने घंटे फ़ोन को यूज़ किया है ये देख सकते हैं। और नीचे आकर कौन से ऐप को कितने मिनट्स और कितने घंटे यूज़ किया है ये भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसके अलावा इसी setting में आने के बाद कौन से ऐप को कितने मिनट्स आप यूज़ करना चाहते हैं एक दिन में, उसको आप यहाँ पर टाइमर के साथ सेट कर सकते हैं। मैसेंजर, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप यहाँ पर एक घंटा या दो घंटे इतना करना चाहते हैं तो आप इसको दो घंटे बीस मिनट मैंने यहाँ पर टाइमर को सेट कर लिया हूँ। तो अभी एक दिन में हम दो घंटे और बीस मिनट ही यूज़ कर सकेंगे इस ऐप को, उसके बाद बंद हो जाएगा। अगले फीचर की बात करने के लिए वापस इस setting में आएंगे और आएंगे इस तरह से नीचे, आपको बैटरी setting में आना है। यहाँ पर है बैटरी सेवर को आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। तो, अ, बैटरी बैकअप थोड़ा ज़्यादा देखिए, बैकग्राउंड में जो भी एप्लीकेशन रनिंग है वो बंद हो जाएंगे, थोड़ा बैकअप ज़्यादा देती है। अगले फीचर की बात करने के लिए यहाँ पर, अ, बैटरी यूजेज को भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये देख लीजिए कौन सा ऐप कितने परसेंट बैटरी खा रहा है, ये भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो चलिए आते हैं और बैक आपको यहाँ पर मिलता है बैटरी मैनेजर। इस setting में आकर यूज बैटरी मैनेजर को भी ऑन कर लेना। आते हैं और बैक, यहाँ पर बैटरी शेयर है, यहाँ से अलो बैटरी शेयर को ऑन करके आप कितने परसेंट बैटरी शेयर करना चाहते हैं वो परसेंटेज को आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं। उसके बाद इसके ऊपर आप रखेंगे फ़ोन को, तो जैसे मेरा एप्पल का यहाँ पर फ़ोन है ये देख सकते हैं, यहाँ पर मैं इसके ऊपर रखता हूँ फ़ोन को तो चार्जिंग होना शुरू हो जाता है, ये देख सकते हैं। अगले फीचर की बात करने के लिए वापस से आते हैं setting में और नीचे आकर इसी बैटरी setting में आएंगे, बैटरी परसेंटेज को ऑन कर सकते हैं बैटरी परसेंटेज देखने के लिए। अगले फीचर की बात करने के लिए आते हैं setting में और आते हैं इस तरह से नीचे, आपको साउंड एंड वाइब्रेशन setting में आना है। आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों वाइब्रेशन इस setting में आकर वाइब्रेट फॉर कॉल्स ये ऑफ है तो यहाँ पर इसको ऑलवेज वाइब्रेट कर लेना है। आपको कॉल आता है तो आपका स्मार्टफोन वाइब्रेट भी हो जाता है। उसके बाद नोटिफिकेशन वाइब्रेशन, मतलब नोटिफिकेशन आने के बाद वाइब्रेट होना चाहिए नहीं, आपका स्मार्टफोन होना चाहिए तो इसको ऑन कर सकते हैं, नहीं तो ऑफ कर सकते हैं। उसके बाद ये back button, home button, menu button पर क्लिक करने के बाद आपका स्मार्टफोन वाइब्रेट होना चाहिए तो टच फीडबैक को ऑन कर सकते हैं, नहीं तो इसको ऑफ कर सकते हैं। मैं तो इसको ऑन करना चाहता हूँ। बैक आता हूँ, आपके यहाँ पर मिलता है भी, अ, फ़ोन रिंगटोन, आप यहाँ पर फ़ोन के रिंगटोन को भी सेट कर सकते हैं, ये तो बता चुका हूँ। उसके बाद और नीचे आने के बाद ये जो सारे साउंड्स है ना सबको ऑफ करना है। सबको ऑफ करेंगे तो आपकी फ़ोन की बैटरी बैकअप ज़्यादा देगी। कैसे आपको मैं बताऊंगा। अब मान लो आप इन सारे सेटिंग्स को ऑन कर लिया तो टच करने के बाद, लॉक करने के बाद, अनलॉक करने के बाद, डायल पैड में नंबर्स डायल करते वक्त में बार बार स्पीकर से साउंड आता है, वहाँ से एक्स्ट्रा बैटरी कंज्यूम होती है। आप इन सारे सेटिंग्स को ऑफ करेंगे तो बार बार स्पीकर ऑन नहीं होगा और वहाँ से एक्स्ट्रा बैटरी कंज्यूम नहीं होगी। अगली फीचर की बात करने के लिए आते हैं दोस्तों वापस से और setting में और आना है इस तरह से नीचे, आपको आना है भी इस डिस्प्ले setting में। यहाँ पर आप एडेप्टिव ब्राइटनेस को ऑन कर सकते हैं। इसको ऑन करेंगे तो आप जैसे धूप में जाते हैं ब्राइटनेस ऑटोमेटिक ज़्यादा होता है और जैसे आप अंधेरे में जाते हैं तो ऑटोमेटिक ब्राइटनेस कम होता है। नीचे आने के बाद स्क्रीन टाइम होता है, आप यहाँ पर मैक्सिमम तीस मिनट्स तक कर सकते हैं। एग्जाम्पल आपने यहाँ पर एक मिनट कर लिया तो स्क्रीन ऑन है, आपने फ़ोन को कहीं भी रखा है तो एक मिनट के बाद में ऑटोमेटिक डिस्प्ले ऑफ हो जाता है। आते हैं दोस्तों और बैक आपको यहाँ पर मिलता है भी डार्क थीम, इसको ऑन करेंगे तो पूरा फोन ब्लैक ब्लैक सा हो जाता है कुछ इस तरह से, तो आपकी आंखों को इफेक्ट नहीं पड़ेगा स्क्रीन का और बैटरी भी कम कंज्यूम होती है। आप इसको एनी टाइम ज़रूर ऑन करके यूज़ करना। मैं थोड़ी देर के लिए ऑफ करता हूँ वीडियो रिकॉर्डिंग करने के लिए। उसके बाद यहाँ पर फॉन्ट साइज को भी आप बड़ा कर सकते हैं। अगर आपकी आंख कमज़ोर है, आपको ठीक से नहीं दिखता है, तो यहाँ से आप इतने बड़े कर सकते हैं अपने फॉन्ट्स को, आपको क्लियर दिखेंगे, बड़े दिखेंगे तो आपको क्लियर दिखेंगे ना। डिस्प्ले साइज को भी आप यहाँ पर बड़ा कर सकते हैं, मतलब ये जो स्क्रीन है ना अंदर, इसको भी आप यहाँ पर बड़ा कर सकते हैं। आते हैं और बैक आपको यहाँ पर मिलता है भी कलर्स, मतलब आपका जो स्क्रीन है उसका आप कलर चेंज कर सकते हैं अपने हिसाब से, कलर टेम्परेचर को भी अपने हिसाब से आप यहाँ पर कर सकते हैं दोस्तों। वाइट करेंगे पूरा तो आपकी आंखों को इफेक्ट ज़्यादा पड़ता है दोस्तों स्क्रीन का। आते हैं बैक, आपको यहाँ पर मिलता है नाइट लाइट भी मिलता है इसी के रिगार्डिंग एक और फीचर, ये देख सकते हैं वार्म, मतलब ये स्टडी मोड आप इसको कह सकते हैं। मतलब इसको ऑन करने के बाद आपकी आंखों को इफेक्ट नहीं पड़ेगा, इसको भी ऑन करके यूज़ करना है एनी टाइम। मैं थोड़ी देर के लिए ऑफ कर रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पर स्मूथ डिस्प्ले या ऑफ है तो इसको ऑन कर लेना, इसको ऑन करेंगे तो वन ट्वेंटी हर्ट्ज हो जाता है, स्मूथ चलता है आपका स्मार्टफोन। अगले फीचर की बात करने के लिए आते हैं दोस्तों, और आपको setting में आना है, आपको यहाँ पर आना है कस्टमाइजेशन में, और यहाँ पर वॉलपेपर एंड स्टाइल इस setting में आना है। आप यहाँ पर चेंज वॉलपेपर पर क्लिक करके यहाँ पर माय फोटोज पर क्लिक करके गैलरी में आ सकते हैं, अपने गैलरी का फोटो सेट करके रख सकते हैं लॉक या होम स्क्रीन पर। नथिंग पर आप क्लिक करके यहाँ पर ये भी रख सकते हैं नथिंग वाला वॉलपेपर। तो चलिए आते हैं दोस्तों और बैक आपको यहाँ पर मिलता है अभी ये जो आपका थीम है ना, वो थीम का कलर आप यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। ये देख लीजिए, ये भी कुछ इस तरह से हो चुका है थीम, और ये देख सकते हैं ये कुछ इस तरह से हो चुका है थीम। यहाँ पर आप अपने थीम का कलर चेंज करना चाहे यहाँ पर कर सकते हैं। आते हैं बैक, आपको यहाँ पर मिलता है आइकन पैक, मतलब जो आपके एप्लीकेशन हैं उनके स्टाइल को आप चेंज कर सकते हैं। ऐड पर क्लिक करके आपको डाउनलोड कर लेना पड़ेगा। अगले फीचर की बात करने के लिए आना है दोस्तों आपको setting में, और आना है इस तरह से नीचे, आपको यहाँ पर आना है इस एक्सेसिबिलिटी setting में, और यहाँ पर है एक्स्ट्रा डिम, मतलब आप रात में ज़्यादा यूज़ करते हैं फ़ोन को और ब्राइटनेस को पूरा डाउन करते हैं, लेकिन और डाउन करना चाहते हैं तो एक्स्ट्रा डिम को ऑन करेंगे तो ब्राइटनेस होना दोस्तों एकदम पूरा कम हो जाता है। उसके बाद यहाँ पर है टेक्स्ट एंड डिस्प्ले, इस setting में आप आकर बोल्ड फॉन्ट कर सकते हैं, मतलब अपने फॉन्ट को। उसके बाद यहाँ पर रिमो एनिमेशन, मतलब इसको ऑन करके बैक आता हूँ, ओपन करता हूँ तो फास्ट ओपन हो जाता है, फास्ट क्लोज होता है, यहाँ पर कोई एनिमेशन नहीं आएगा दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं। अभी एक बार इसको ऑफ करता हूँ तो ओपन क्लोज करूँगा तो थोड़ा स्लो ओपन होता है, स्लो क्लोज होता है ना। आप इस रिमो एनिमेशन को ऑन करके अपने स्मार्टफोन को फास्ट कर सकते हैं। इसके बाद हाई कॉन्ट्रास्ट टेक्स्ट, इसको ऑन करके आप अपने फॉन्ट्स को कॉन्ट्रास्ट में भी ला सकते हैं। ये देख सकते हैं कुछ इस तरह से, अभी ऑफ करूंगा तो कुछ इस तरह से हो चुके हैं। आपको अच्छा लगे जो यूज़ कर सकते हैं। बैक आने के बाद आपको यहाँ पर मिलता है मैग्नीफिकेशन, इस setting का आप ऑन करके आप ऐसे इस पर क्लिक करके भी आप कर सकते हैं। ये देख सकते हैं आप इस तरह से अपने स्क्रीन को जूम कर सकते हैं। ये देख लीजिए, आप यहाँ पर ये जूम करके यूज़ करना चाहते हैं, कहीं भी आप जूम कर सकते हैं अपने स्क्रीन को इसको ऑन करके। आते हैं और बैक आपके यहाँ पर मिलता है भी एक्सेसिबिलिटी मेनू, इस setting में आप आकर इसको ऑन करेंगे। ये कमाल का फीचर है दोस्तों। इसको ऑन करने के बाद यहाँ पर एक इस तरह से थ्री डॉट निकल कर आते हैं, इसके ऊपर आप क्लिक करके एक्सेसिबिलिटी setting में आ सकते हैं, पावर ऑफ कर सकते हैं, वॉल्यूम डाउन कर सकते हैं, अप कर सकते हैं, मतलब वॉल्यूम को कम ज़्यादा कर सकते हैं। उसके बाद रिसेंट ऐप्स को ओपन कर सकते हैं, ये देख लीजिए। इसके बाद यहाँ पर ब्राइटनेस को डाउन कर सकते हैं, अप कर सकते हैं, मतलब मतलब ब्राइटनेस को कम ज़्यादा कर सकते हैं। और यहाँ से लॉक पर क्लिक करके लॉक कर सकते हैं अपने फ़ोन को। और क्विक setting मतलब नोटिफिकेशन पैनल को लेकर आ सकते हैं और नोटिफिकेशन देख सकते हैं। उसके बाद स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। अगले फीचर की बात करने के लिए आना दोस्तों और आपके setting में और आना इस तरह से नीचे आपको आना है भी इस सिक्योरिटी setting में और यहाँ पर है फाइंड my device, ये ऑफ है तो इसको सबसे पहले ऑन कर लेना है। अगर आपका स्मार्टफोन घूम जाता है तो आप ट्रैक कर पाएंगे अपने स्मार्टफोन को। आते हैं दोस्तों और बैक आपके यहाँ पर मिलता है भी फिंगरप्रिंट, यहाँ से आप फिंगरप्रिंट को सेट करके रख सकते हैं। ऐड फिंगरप्रिंट पर क्लिक करके आप इस तरह से इसको सेट करेंगे। जब तक ये फुल नहीं होता दोस्तों आपको फिंगरप्रिंट टैप करते रहना है, तो उसके बाद फिंगरप्रिंट सेट हो जाता है। अगले फीचर की बात करने के लिए आना है आपको setting में और आना है इस तरह से नीचे। यहाँ पर देख सकते हैं डिजिटल, इस setting में आपको आना है। शो your data पर आप क्लिक करके आज सुबह से लेकर अभी तक अपने कितने मिनट्स और कितने घंटे फोन को यूज़ किया ये देख सकते हैं, और कौन सा ऐप कितने मिनट्स यूज़ किया वो भी आप यहाँ पर उसका टाइमलाइन देख सकते हैं, और कितने बार अनलॉक किया आप फ़ोन को वो भी देख सकते हैं, और नोटिफिकेशंस भी देख सकते हैं। तो चलिए ये सारे फीचर्स यूज़ कर सकते हैं। बैक आने के बाद आपके यहाँ पर आना है भी सिस्टम setting में। आने के बाद यहाँ पर है जेस्टर्स, इस setting में आएंगे तो सिस्टम नेविगेशन पर आप क्लिक करके यहाँ पर जेस्टर नेविगेशन कर सकते हैं। बटन्स हाइड हो जाएंगे। आपको बैक आना तो इस साइड से आ सकते हैं, इस साइड से भी आप बैक आ सकते हैं। होम बटन ये रहा। रिसेंट टैक्स रिमूव करना चाहते हैं तो नीचे से लॉन्ग टैप करके इस तरह से रिसेंट टैक्स को भी रिमूव कर सकते हैं। अगले फीचर की बात करने के लिए आना दोस्तों और setting में और आना इस तरह से नीचे, आपको इसी सिस्टम setting में आना है और आपको आना है जेस्टर setting में, और यहाँ पर क्विकली ओपन कैमरा है, मतलब आप पावर बटन के ऊपर दो बार क्लिक करेंगे तो कैमरा ऐप ओपन हो जाता है। और उसके बाद आपको इसी setting में आने के बाद मिलता है tap to show lock screen, या ऑफ है तो इसको ऑन करेंगे। अब मान लो आप लॉक करके रखें फोन को तो स्क्रीन पर एक बार टैप करेंगे तो इस तरह से स्क्रीन ऑन हो जाता है। उसके बाद lift to show lock screen, इसको ऑन करेंगे तो अब मान लो आप लॉक करके कहीं भी फोन को रखें तो जैसे फोन को उठाकर हाथ में लेते हैं तो ऑटोमेटिक इस तरह से स्क्रीन ऑन हो जाता है। अगले फीचर की बात करने के लिए ऐप ड्रॉअर को हम ओपन करेंगे तो आपके यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करके ऑलवेज शो कीबोर्ड पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर जब भी आप ऐप ड्रॉअर ओपन करते हैं तो कीबोर्ड आएगा, आप यहाँ पर ऐप को डायरेक्ट सर्च करके ओपन कर सकते हैं। कभी कभी क्या होता है एप्लीकेशन यहाँ पर हमको नहीं मिलता, ढूंढना पड़ता है बहुत। अगले फीचर की बात करने के लिए नोटिफिकेशन पैनल में आएंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं वाईफाई और हॉटस्पॉट दोनों एक साथ यूज़ कर सकते हैं इस फोन में, ताकि आप अपने वाईफाई का इंटरनेट हॉटस्पॉट के जरिए किसी और को शेयर कर सके बिना उस फोन में अपने वाईफाई का पासवर्ड डाले। देख सकते हैं दोनों ऑन है। अगले फीचर की बात करने के लिए इसी नोटिफिकेशन पैनल में आएंगे, आपको यहाँ पर मिलता है do not disturb. आप इसको ऑन करेंगे तो आपको कॉल मैसेज कुछ भी आता है तो आपको पता ही नहीं चलेगा, क्योंकि आपका स्मार्टफोन क्योंकि आपका स्मार्टफोन वाइब्रेट भी नहीं होगा और रिंगटोन भी नहीं बजेगी।
आप मीटिंग में वगैरह रहते हैं तो इसको यूज कर सकते हैं। अगली फीचर की बात करने के लिए यहाँ पर जो पंचल में आपको लाइटिंग दिख रहा है येलो कलर में, कैमरा के पास एक ऐसे सेट करें आपको मैं बताऊंगा। आपको ओपन करना है क्रोम को, ओपन करके आपको यहाँ पर सर्च करना है रिंग रिंग एपीके, ये रहा रिंग और ये रहा रिंग और एपीके, ये रहा। आपको इस तरह से सर्च करके बस इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। फिलहाल इसमें इंटरनेट नहीं है, मैंने दूसरे फोन से इसको शेयर कर लिया है। आपको ओपन करना है डाउनलोड करके, ओपन करके सारे परमिशंस देना है और ये ऑफ रहता है तो इसको ऑन कर लेना है। और ये कंट्रोलर है, इस कंट्रोलर से आपको अपने कैमरा के पास लेकर जाना है इस रिंग को और यहाँ से आप इसको छोटा बड़ा कर सकते हैं। और इसके ऊपर आप क्लिक करके बाय डिफॉल्ट तो ये कुछ इस तरह से होता है सेगमेंट कलर। अभी आपको एग्जाम्पल ये ग्रीन कलर सेट करना है तो ग्रीन कलर का जो कोड है आपको कॉपी कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पर कॉपी कर लिया हूँ। उसके बाद इस पर क्लिक करके यहाँ पर कोड को पेस्ट कर देना है। पेस्ट करके आपको ओके पर क्लिक कर देना है। वापस से इस पर क्लिक करके सिंगल को सेट करना है। इसके ऊपर क्लिक करके प्री सेट पर क्लिक करके ग्रीन कलर को सेट कर लेना है। इस तरह से ये सेट हो जाता है। अगले फीचर की बात करने के लिए होम स्क्रीन पर लॉन्ग टैप करना है और आप होम स्क्रीन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर है add app icons to the home screen, या ऑफ है तो इसको ऑन करेंगे। तो अब मान लो आप कोई भी नया एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेते हैं तो यहाँ पर सारे एप्लीकेशन में तो आ जाएगा वो नया एप्लीकेशन, लेकिन यहाँ पर होम स्क्रीन पर आना चाहिए तो उस setting को ऑन कर लेना। अगले फीचर की बात करने के लिए यहाँ पर जो साइड में गूगल सर्च है इसको आप हाइड करना चाहते हैं, नहीं आना चाहिए तो लॉन्ग टैप करना है। होम स्क्रीन पर से होम setting में आना है, swipe to access the Google app, इसको ऑफ करेंगे तो गूगल सर्च नहीं आएगा। अगले फीचर की बात करने के लिए लॉन्ग टैप करना है, होम setting में आना है और double tap to turn off display, ये ऑफ है तो इसको ऑन कर लेना है। अब मान लो आपको लॉक करके रखना है फोन को, डबल टैप करना है, लॉक हो जाता है। अगले फीचर की बात करने के लिए लॉन्ग टैप करना है, होम setting में आना है, ऐप सजेशन ये ऑफ है तो इसको ऑन कर लेना है। इसको ऑन करने के बाद जो एप्लीकेशन आप ज़्यादा यूज़ करते हैं आपको ऊपर यहाँ पर सजेस्ट करेगा। अगले फीचर की बात करने के लिए आएंगे दोस्तों इस नोटिफिकेशन पैनल में, इस पेंसिल पर क्लिक करके और भी बटन्स को हम यहाँ पर ले सकते हैं ऊपर ऑर्डर करके। यहाँ पर स्क्रीन रिकॉर्डिंग है, इसको भी ले लेता हूँ मैं ऊपर और उसके बाद फोकस मोड को भी लेता हूँ ऊपर और एक्स्ट्रा डिम यहाँ पर इसको भी आप यूज़ करना, ये तो आपको मैं बता चुका हूँ, लेकिन डायरेक्ट यहाँ पर आप आकर ऑन कर सकते हैं, आपको उतने अंदर जाने की ज़रूरत नहीं setting में। तो चलिए यहाँ पर ये रहा एक्स्ट्रा डिम के बारे में तो बता चुका हूँ। स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, इस पर आप क्लिक करके यहाँ पर रिकॉर्ड ऑडियो मतलब ऑडियो रिकॉर्ड होना चाहिए नहीं, और यहाँ पर शो टचेस ऑन स्क्रीन इसको भी ऑन कर सकते हैं और स्टार्ट पर क्लिक करेंगे तो स्क्रीन रिकॉर्डिंग होना शुरू हो जाएगा तीन सेकंड्स के बाद में। और ऑफ करने के लिए इस पर आप क्लिक करके यहाँ से स्टॉप भी कर सकते हैं। अगले फीचर की बात करने के लिए आएंगे इस नोटिफिकेशन पैनल में, हमने लिया था फोकस मोड को भी लिया था हमने, मतलब कौन से ऐप का नोटिफिकेशन आप थोड़ी देर के लिए ब्लॉक करना चाहते हैं, शो ऑल ऐप्स पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर भी आपको दिखेंगे सारे एप्लीकेशन। मैं यहाँ पर जीमेल को कर लेता हूँ एग्जाम्पल, जीमेल को मैंने सेलेक्ट कर लिया, टर्न ऑन now करूंगा तो जीमेल से हमको कोई भी नोटिफिकेशन भी यहाँ पर हमको नहीं आएंगे और जीमेल ऐप ओपन करूंगा तो ओपन भी नहीं होगा, ये देख सकते हैं। अब यहाँ पर मैं इसको ऑफ करूंगा, फोकस मोड को ऑफ करने के बाद ये देख सकते हैं हमको नोटिफिकेशन भी आएंगे यहाँ पर और जीमेल ऐप ओपन भी होगा। तो वैसे आपने देख लिया होगा दोस्तों इसी nothing phone 1 smartphone के आपको मैंने बता दिया 60 से ज़्यादा tips and tricks, interesting hidden features. आपको कौन सा फीचर अच्छा लगा नीचे कमेंट्स में बता देना और आप इस स्मार्टफोन के Camera Settings वाला वीडियो देखना चाहते हैं या अनबॉक्सिंग वाला वीडियो देखना चाहते हैं तो उन Videos के लिंक आपको नीचे मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन में। तो चलिए मिलते हैं आपसे एक और नए वीडियो में।